ओ भाई साहब क्या धूप निकली है यार आज भाई, इतने दिनों के बाद धूप निकली है यार, आ जाएगा ना मजा भाई साहब। ठंड में क्यों मैं अपना सर फोड़ रहा हूँ यार, ठंड में तो और भाई यहाँ पर दर्द होता है यार, कुछ भी हो। अबे यार गाइस देखो तो आज लॉस सैंटोस का क्या हाल है भाई। अबे इतनी ज्यादा धूप गाइस मेरे से लॉस सैंटोस में देखी नहीं जा रही भाई। लॉस सैंटोस तो जगमगा गई है भाई फिर से। इतने दिनों से गाइस यहाँ पर ठंड ने ऐसी तैसी कर कर रखी थी और आज भाई धूप निकली, आज तो डुबकी लगानी बनती है। Let's go. ओहो हो भाई साहब आज गाइस दबा कर डुबकी लगाऊंगा भाई साहब, ठंडा पानी भी ठंडा नहीं लगेगा अब। ओ माय गॉड भाई साहब गाइस यहाँ पर मजा आ रहा है यार, आज धूप इतने दिनों के बाद निकली। और ये दोनों देख लो कैसे भाई घोड़े बेचकर सो रहे हैं भाई, इन दोनों को कोई फर्क नहीं पड़ता भाई। अबे यार गाइस आप लोग बताओ यार, मुझे एक बात ना बहुत जरूरी है जो आपको मुझे बतानी है भाई, आप ठंड में कितने बजे उठते हो? गाइस ये दोनों भाई बारह बजे से पहले नहीं उठ रहे, देखो कितने बज गए हैं, बारह उन्नीस हो चुके हैं और भाई साहब ये सोए पड़े हैं भाई, दो सेकंड के लिए उठ जाते हैं और फिर सो जाते हैं भाई। अबे यार गाइस इतना ज्यादा लेट भाई, कम से कम नौ दस बजे तो उठ जाए भाई। इनको गाइस यहाँ पर कोई दिक्कत ही नहीं है जिंदगी में। आप सभी लोग गाइस जल्दी से अपना comment में यहाँ पर टाइम बताओ उठने का, देखते हैं भाई सभी लोग कहाँ कितने बजे उठते हो, देखते हैं गाइस सबसे पहले कौन उठता है आप में से। Let's see, सच बोलना झूठ किसी ने किसी ने नहीं बोलना भाई comment सेक्शन में, ठीक है ना। ओ भाई साहब यहाँ पर गए चलो कुछ खाने पीने का इंतजाम करते हैं सुबह सुबह भाई, और क्या करना होता है जिंदगी में। और ये भाई साहब किसने फेंक दिया नीचे भाई? यार गाइस यहाँ पर क्या क्या चल रहा है मेरे घर में, और तेरी ऐसी तैसी। ये सेफ बाहर क्या कर रहा है? एक सेकंड, ये सेफ तो मैंने अंदर रखा था भाई, इसके अंदर ओ माय गॉड गाइस इसके अंदर तो पैसे भी नहीं है। अबे इसके अंदर तो और बहुत ज्यादा पैसे पड़े थे, सारे के सारे पैसे कहाँ गए? ओ no oh no oh no भाई साहब गाइस पैसे सेफ में से निकल चुके हैं। और ये मेरा ड्रोन किसने तोड़ दिया भाई? अबे यार गाइस क्या घर में कोई घुसा था? अबे घर में चोरी हुई है गाइस, घर में चोरी हुई है भाई, हमारे पैसे वैसे लूटे गए हैं गाइस। ये तो सच में यार इस सेफ में मेरे कार्ड्स पड़े थे भाई, मेरा इंपॉर्टेंट कैश पड़ा था भाई, कुछ सोना वोना भी पड़ा था भाई सेफ में। ओ नो अबे भाई साहब गाइस यहाँ पर घर पे चोरी हुई है यार। अबे यार गाइस ये कितनी बड़ी बात हो गई भाई, आधी रात को सोते सोते कैसे चोरी हो गई। ओए भाई उठो वे तुम दोनों।
अबे कलुए सोने देना भाई साहब।
अबे घर पे चोरी हुई है, उठ भाई साहब क्या हुआ? अबे भाई अबे Shinchan जल्दी उठ यार,
अरे फ्रैंकलिन भैया दुनिया गोल है ना।
वो अभी तेरा चेहरा गोल कर दूंगा भाई, जल्दी उठ बे, चोरी हुई है भाई, उठ जा यार, इसकी ऐसी उठ बे।
अरे फ्रैंकलिन भैया सुबह सुबह क्या दिक्कत है यार, अच्छे से सोने भी नहीं देते।
अबे सोने तो तब दूंगा अगर भाई यहाँ पर कोई बात भाई साहब यहाँ पर दिक्कत वाली ना हो। भाई साहब तो दिक्कत किस बात की है? अबे तुम दोनों जल्दी से मेरे साथ ऊपर आओ। भाई साहब क्या देख लिया बे, कल सुबह सुबह टीवी देखने का कोई मन नहीं है। अबे जो मैं तुम्हें दिखाऊंगा ना उसके बाद टीवी देखने का खुद ही मन नहीं करेगा तुम्हारा।
अरे ऐसा क्या हो गया यार, बात तो आप ऐसे कर रहे हो जैसे घर में डाका डल गया होता है।
ऐसे ही कुछ हुआ है बे, तेरे को पता है क्या?
अरे क्या हुआ? अरे यार ये किसने तोड़ दिया?
अबे ये बात छोड़ बे, हमारे घर पे जो पैसे वैसे पड़े थे ये देखिए सेफ बाहर पर पड़ा है भाई। मैं भाई साहब कर ले, तू भाई साहब घर से चोरी करने भी लग गया।
अबे मैं क्यों करूंगा? तो भाई साहब किसने की है? अबे वही तो मैं तुम दोनों से पूछ रहा हूँ।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया, जो लोग घोड़े बेचकर सो रहे होते हैं रात को, उनको क्या पता किसका घोड़ा चोरी हो गया।
अबे Shinchan मजाक का टाइम नहीं है भाई, बहुत पैसे थे उसमें, सोना भी पड़ा था भाई साहब, एक दो डायमंड वॉचेस थी भाई मेरी, सब चोरी हो गया। भाई साहब कल यार तुझे कैमरा लगाना चाहिए घर पे भी। अब हम बताओ भाई साहब ये ड्रोन तो बहुत जरूरी था बे। वही तो बात है यार गाइस, ये वाला ड्रोन भाई बहुत, अबे यार गाइस सब ऐसी तैसी हो गई यार। भाई किसने गाइस यहाँ पर हमारे घर में आकर आधी रात को चोरी की है भाई, क्योंकि मुझे याद है मैं कल रात को आठ बजे के बाद तो यहाँ पर था, मतलब मैं सोया हूँ दस बजे। अबे तुम लोग कब सोए हो?
अरे मैं तो बारह बजे सोया हूँ यार, मेरी मूवी चल रही थी।
और चुप तू।
भाई साहब मैं भी इसके साथ ही सोया हूँ, मैं भी मूवी देख रहा था।
तो भाई बारह बजे तक तो गाइस हमारे घर पे कोई नहीं आया होगा।
भाई साहब यार बारह बजे के बाद तो तुम सो गए होगे, हम दोनों भी सो गए थे।
हाँ गाइस मतलब भाई जो यहाँ पर जो भी हुआ है वो बारह बजे के बाद हुआ है रात को।
अरे अब आप यार क्या ही सीआईडी बनकर यार कुछ ढूंढोगे, आपसे कुछ नहीं होगा। मैं तो कहता हूँ छोड़ो यार, कुछ पैसे चोरी हुए हैं, इतनी क्या बड़ी बात है।
अबे इतनी क्या बड़ी बात है, तू पागल वागल हो गया क्या? इतनी क्या बड़ी बात है भाई, इतना ज्यादा हमारा पैसा चोरी हो गया और इनको कोई दिक्कत ही नहीं है।
मैं कलू है भाई, दिक्कत तो उसको होती है जिसकी मेहनत का पैसा होता है। तेरा तो भी तो चोरी का पैसा था, चोरी का पैसा किसी तरीके से तो निकलना था।
और तू बात तो ऐसी कर रहा है जैसे मैंने मेहनत नहीं की है।
अरे फ्रैंकलिन भैया हम कौन सा बोल रहे हैं आपने मेहनत नहीं करी, हम तो बस ये बोल रहे हैं कि आपकी चोरी हुई घर पे तो हम क्या करें।
अबे मेरे साथ साथ तुम्हारा भी घर है, तुम्हें भी थोड़ी बहुत फिक्र होनी चाहिए।
भाई साहब मेरे को तो बहुत फिक्र है कलू, क्या लगता है भाई किसने चोरी किया होगा?
मेरे को क्या पता यार गाइस, एक तो हमारे घर के बाहर कैमरा भी नहीं लगा हुआ। अगर गाइस यहाँ पर घर के बाहर कैमरा लगा होता तो शायद भाई यहाँ पर मैं पता करा सकता था, बट आसपास भी कोई कैमरा नहीं लगा। शर्मा जी ने भी भाई साहब यहाँ पर अपना कैमरा उतरवा दिया भाई, अब शर्मा जी के घर पे भी कोई कैमरा नहीं है। अबे हमें कैसा पता लगेगा किसने चोरी की है?
अरे फ्रैंकलिन भैया यार हमें बताओ क्या पता लगेगा। अरे चलो थोड़े बहुत करोड़ों रुपए ही चोरी हुए हैं, क्या हो गया।
अबे तू करोड़ों रुपए की बात तो ऐसे कर रहा है जैसे बहुत जल्दी कमाए जाते हैं।
भाई साहब चोरी तो जल्दी किए जाता है कलुए।
अबे तुम दोनों पागल हो भाई साहब। एक सेकंड, ओह
अबे क्या हुआ? अबे क्या हो गया भाई साहब?
अबे मेरी बाइक कहाँ है?
अरे यार अब आप ऐसे मत बोलना कि आपकी बाइक भी चोरी हो चुकी है।
अबे हाँ बे यहीं पे खड़ी होती है।
अबे भाई साहब वो कभी कभी यहाँ पर नहीं खड़ी होती, तेरे को पता भी है।
अबे यार मैं पागल थोड़ी हूँ, मैंने कल रात यहाँ पर देखी है।
अरे चलो फ्रैंकलिन भैया पैसा लेकर गया तो लेकर गया, चोर हमारी बाइक भी ले गया।
कार तो गाइस उससे खुली नहीं होगी भाई साहब, मेरी बाइक ले गया। अबे यार गाइस मेरा इतना बड़ा नुकसान हो गया भाई, और इन दोनों को कोई दिक्कत ही नहीं है भाई साहब। मुझे चोर दिखाओ भाई साहब कहाँ है, मैं भाई साहब चोर को मार डालूंगा जिसने मेरा सामान चोरी किया भाई, उसको छोड़ूंगा नहीं मैं भाई साहब।
अरे फ्रैंकलिन भैया शांति से काम लो यार, हम चोर को ढूंढ लेंगे।
पर कैसे?
भाई साहब चल बे कलुए, सबसे पहले ये बता चोर दिखता कैसा था?
अबे मेरे को क्या पता भाई, मैंने कौन सा देखा है।
तो फ्रैंकलिन भैया आपका केस तो यहीं पे क्लोज हो जाता है जब आपको पता ही नहीं है चोर कैसा दिखता है क्या है।
अबे ऐसे वैसे नहीं होने वाला भाई साहब। गाइस यहाँ पर ये घर में दिक्कत है यार, कोई भी आकर भाई साहब यहाँ पर चोरी कर कर जा सकता है, क्योंकि भाई कोई गेट वेट ही नहीं है। ये देखो यहाँ से अगर कोई भी घुस गया ना तो भाई वो आराम से ऐसे कर कर लो अंदर जा सकता है। भाई यहाँ पर मुझे गेट लगवाना चाहिए था भाई, मैं अभी पता नहीं गाइस जिंदगी में क्या कर रहा हूँ, मैंने भी गेट वेट लगाया नहीं, तभी गाइस यहाँ पर मेरे साथ ऐसा सब हो रहा है।
मैं भाई साहब कल अब तो जो हुआ सो हुआ बे, तू कुछ नहीं कर सकता अब।
अरे फ्रैंकलिन भैया मतलब हमें यार अपने पैसों का फटका लग चुका है और हमारी बाइक चोरी हो गई है।
अब भाई तुम दोनों मेरी बात सुनो, मैं ऐसे नहीं जाने दूंगा। भाई साहब एक सेकंड गाइस, यहाँ पर मेरे पास एक आइडिया है। भाई साहब यहाँ पर बाइक चोरी हो गई तो एक बात हमारे साथ अच्छी हुई है।
भाई साहब बाइक चोरी हो गई, बात अच्छी हुई है।
अबे हाँ यार बाइक चोरी हुई है, इसका मतलब लेस्टर उसको ट्रेस कर सकता है और हमें बता सकता है बाइक कहाँ पर होगी। लेट्स गो गाइस, यहाँ पर इस वक्त लेस्टर काम आएगा।
अरे कैसे है फ्रैंकलिन? मैं बढ़िया भाई साहब, तू कैसा है? एकदम मस्त। आजा छत पे बैठकर धूप सेकते हैं।
अबे धूप भाई साहब बाद में सेकेंगे, मेरी बात सुन।
अरे यार आज कोई काम मत देना यार, इतने दिनों के बाद धूप निकली है यार, मुझे धूप में मजे लेने दे।
अबे यार लेस्टर बहुत जरूरी काम है भाई साहब, तुझे ही करना पड़ेगा, अगर तूने ना किया तो भाई मैं मैं किसी लायक नहीं रहूंगा।
अरे क्या हो गया बता।
अबे यार मेरे घर पे चोरी हुई है।
अरे चोर के घर पे चोरी, वाह यार बड़ी दिक्कत की बात है। तू कहना क्या चाहता है बे? भाई साहब सही हो कह रहा है भाई साहब, वो चोर के घर पे चोरी।
अरे फ्रैंकलिन भी अब तो आपको चोरी का टैग मिल चुका है यार, आप मानो या मत मानो आप चोर तो हो।
अच्छा वो बात छोड़ यार लेस्टर भाई साहब, मुझे मेरी बाइक जल्दी से ट्रेस कर कर दे कहाँ पर है।
अरे यार बहुत मुश्किल से काम से छुट्टी लिया यार।
अबे अब तू दोस्त के लिए इतना नहीं करेगा?
अरे यार इससे कम करूंगा।
ठीक है भाई साहब यहाँ पर मत कर भाई, जब तेरी कभी लड़ाई वड़ाई होगी तो मैं भी नहीं आऊंगा। चल ठीक है।
अरे नहीं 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 फ्रैंकलिन ऐसा तो मैंने बोला नहीं यार, मैंने मना थोड़ी किया। आ, यार क्या है, चल ठीक है करता हूँ कुछ।
अबे करता हूँ कुछ नहीं, मुझे जल्दी से लोकेशन बता यहाँ पर मेरी बाइक कहाँ पर है।
अरे रुक रुक ढूंढने तो दे, अभी रुक लैपटॉप खोलता हूँ।
हाँ जल्दी बता जल्दी।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया आपको लगता है लेस्टर अंकल पक्का ढूंढ देंगे आपकी बाइक?
अबे 101% भाई, यहाँ पर कोई दिक्कत की बात ही नहीं है भाई साहब, यहाँ पर पक्का मिल जाएगी।
अरे फ्रैंकलिन भैया तो हम कहाँ पर चले अब?
हम जा रहे हैं यहाँ पर गाइज पता नहीं कहाँ पर, जब तक लोकेशन लेस्टर भेजता है तब तक गाइज यहाँ पर मैं अपनी गाड़ी लेकर जल्दी से शहर की तरफ चलता हूँ, क्योंकि भाई मुझे पूरा पूरा शक है कि गैंग वालों किसी बंदे ने भाई साहब मेरी चीज़ चोरी की होगी, क्योंकि भाई ये गैंग वाले बंदे हैं भाई साहब जो आजकल चोरियाँ ज़्यादा कर रहे हैं।
भाई साहब तो तू ऐसे किसी मासूम गैंग वालों को भी नहीं मार सकता।
हाँ वही तो बात है, मासूम तो चल कहाँ ही होते हैं वो, बट फिर भी गाइज यहाँ पर जिसने हमारी बाइक चोरी की है ना, मुझे उसी को भाई साहब यहाँ पर ढूंढना है और ढूंढ कर भाई जहाँ पर भी है उसको गाइज यहाँ पर लेकर आना है। बस भाई साहब यहाँ पर यही काम है हमारा। लेस्टर को गाइज हमने काम दे दिया है, तो लेस्टर गाइज यहाँ पर जब तक ढूंढ रहा है, जब तक गाइज आप सब लोग एक काम कर सकते हो, आप सब लोग जाकर नीचे जो वीडियो में लाइक का बटन है वो दबा सकते हो। मतलब आपको सुनने में लग रहा होगा कि भाई कितनी सिंपल बात बोली है, बट गाइज कर दो लाइक, फिर क्या होता है यार।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया पहले ही घाटे में चल रहे हैं यार, सुबह के दो बार चोरी हो गई।
अबे चोरी एक बार हुई है बट दो चीजों की हुई है। तो गाइज आप सब लोग समझ पा रहे होगे भाई कितना दर्द है। तो गाइज यहाँ पर जल्दी से नीचे लाइक का बटन दबा दो वीडियो में, ताकि भाई साहब मुझे थोड़ी बहुत मोटिवेशन मिले। एंड जिसने गाइज अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया, बिकॉज गाइज यहाँ पर हमारा इंस्टाग्राम अकाउंट आप सब लोग यहाँ पर स्क्रीन पे देख सकते हो, Puru gaming official Instagram पे जाकर फॉलो करो भाई को। एंड आपको गाइस यहाँ पर अच्छी अच्छी अपडेट्स मिलते रहेंगी चैनल की। चैनल के साथ क्या चल रहा है सब कुछ हम बताते रहेंगे आपको इंस्टाग्राम पे। तो गाइस वहाँ पर फॉलो करो, वीडियोस वीडियोस भी आती रहेंगी छोटी मोटी वहाँ पे। तो गाइस बहुत ज़्यादा फायदा है गाइस यहाँ पर फॉलो करेगा अगर आप सब लोग इंस्टाग्राम पे भी आ जाओगे। एंड गाइस आप सब लोग फैमिली के परमानेंट वाले मेंबर बन जाओगे। तो गाइस यहाँ पर जल्दी से इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कीजिए। एंड भाई साहब अब ये बात तो हो गई, बट अभी भी गाइस ओ भाई आ गया आ गया लेस्टर का कॉल आ गया, लेट्स गो। हाँ भाई लेस्टर। अरे फ्रैंकलिन तेरा मोटरसाइकिल सैंडी शोर्स में क्या कर रहा है? कहाँ पे? अरे सैंडी शोर्स, अब इतना दूर? अरे हाँ वहां पर लोकेशन बता रहा है इसकी। चलो मैं धूप यहाँ पर थोड़े धूप के मजे ले लूं, लोकेशन तो बता दी तेरे को। हाँ चल थैंक यू भाई साहब, अगर कोई दिक्कत हुई फिर से कॉल करूंगा, उठा लियो। अरे ठीक है यार ओके। तो चलो गाइज यहाँ पर लेस्टर ने हमें लोकेशन दे दिया। भाई साहब हमारा जो मोटरसाइकिल है वो सैंडी शोर्स के आसपास है।
अरे ये तो वही लोकेशन ही है जहाँ पर ट्रेवर अंकल रहते हैं।
हाँ भाई साहब ट्रेवर भी सैंडी शोर्स के थोड़ा आसपास ही रहता है भाई। बट गाइस चलो लोकेशन मिल चुकी है। अब गाइस मुझे उम्मीद है भाई मैं उस बंदे को पकड़ लूंगा जिसने गाइस सुबह सुबह आकर भाई हमारे घर पे चोरी की है, जिसने हमारा बाइक चोरी किया है। तो गाइस यहाँ पर चलो देरी किस बात की, हम चलते हैं सैंडी शोर्स। एंड आप लोग गाइस जल्दी से वीडियो को लाइक करो।
अरे फ्रैंकलिन भैया आप इतना दूर तक गाड़ी लेकर आए हो यार, अगर यहाँ पर कुछ मिला ही ना तो क्या करेंगे?
अबे कलुए का दिमाग है भाई साहब, चलता ही नहीं है shinchan, तेरे को पता तो है भाई साहब एक मोटरसाइकिल के लिए भाई साहब इतना ज्यादा भाई वो हो रहा है भाई साहब, जिसको ये चलाता तक नहीं है।
अबे ओए चलाता नहीं है तो क्या हुआ भाई साहब, इसका मतलब प्यार नहीं करता क्या भाई? मेरा पहला सा एक मोटरसाइकिल है वो।
अबे भाई साहब प्यार तो तू करता होगा, पर भाई साहब मैं बता अब क्या कह सकता हूँ तेरे को, अगर तू भाई साहब ये बच्चों जैसी हरकतें कर रहा है।
अबे भाई मेरे घर से गाइस करोड़ों रुपए यहाँ पर उठाए गए हैं और भाई मेरी बाइक चोरी हुई है और इनको कोई दिक्कत ही नहीं है।
अरे फ्रैंकलिन भैया यार वो आपकी कमाई के नहीं थे ना यार, चोरी के थे।
अबे जा तू भाई साहब यहाँ पर चोरी किए थे। तो गाइस यहाँ पर ये है सैंडी शोर्स जहां तक मुझे पता है।
हाँ भाई साहब यहाँ पर तेरी बाइक तो मुझे दूर दूर तक नहीं दिख रही कहीं पे।
गाइस अगर मैं किसी तरीके से इसके ऊपर जा पाऊँ तो गाइस मैं ऊपर से देख सकता हूँ, बट नहीं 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 इसके ऊपर नहीं जा सकते। गाइस जो सैंडी शोर्स है वो तो पक्का ही है भाई साहब, यहाँ पर लिखा होगा, एक सेकंड भाई यहाँ से पता लग जाएगा। ये देखो सैंडी शोर्स भाई साहब यहाँ पर लिखा तो हुआ है भाई 68। अबे यार गाइस बट यही है यार, मुझे पता है ये एरिया सैंडी शोर्स के आसपास ही आता है। तो गाइस आई थिंक मुझे बाइक यहाँ पर ढूंढनी पड़ेगी। गाइस इनसे पूछते हैं। हेलो अंकल। हाँ जी क्या दिक्कत है आपको?
अरे बाइक देखी क्या हरे कलर की?
नाक साफ कर ले पहले। बाइक देखी, बाहर निकल। हाँ बता क्या दिक्कत है?
अरे फ्रैंकलिन भैया आप तो लड़ाई ही करने लग गए यार इनसे।
अबे मैंने क्या कहा है तेरे को टोपी वाले अंकल, भाई साहब बाइक का ही पूछा था। भाई साहब कल यहाँ पर तू भाई साहब ट्रेवर के इलाके में है भाई, यहाँ पर सभी ऐसे होते हैं।
अबे shinchan बैठ यार। भाई साहब यहाँ पर पागल सा अंकल। गाइस यहाँ पर मुझे खुद ही ढूंढनी पड़ेगी। ये अंकल तो भाई ऐसे ही भड़क गया यार। गाइस सैंडी शोर्स यहाँ पर भी गाइस एरिया है। ओ एक सेकंड एक सेकंड, मुझे कुछ दिखा, मुझे कुछ दिखा गाइस, मुझे कुछ दिखा भाई साहब, मुझे कुछ दिखा। एक सेकंड भाई साहब, यहाँ पर गाइस मैं थोड़ी देर के लिए कवर लेता हूँ एंड थोड़ा सा अगर भाई साहब यहाँ पर जूम कर कर देखा जाए तो ओ ओ हो ओ गाइस वो वही है। अबे मेरी बाइक
भाई साहब स्लो चल बे।
अबे ऐसे कैसे स्लो चल गाइस, वो देखो वही है मेरी बाइक। अबे इसकी ऐसी तैसी मेरी बाइक लेकर यहाँ पर आ गया तेरी तो। अबे भाई साहब,
अरे इनको मैं सेल कर रहा हूँ बाइक, आपको नहीं मिलेगी भैया, अब आप जाइए। अरे भैया बताओ फिर लास्ट कितने की लगाओगे? अरे लास्ट बता तो दी, ढाई लाख डॉलर से नीचे नहीं जाऊंगा मैं।
ओए अबे ओ इधर बात कर, तुझे पता भी है मैं कौन हूँ?
अरे भैया क्या दिक्कत है, कोई तमीज वमीज नहीं है क्या आपको?
तमीज तो मैं बताता हूँ ना किसको है। भाई साहब भागो यहाँ से, निकलो भाई।
अरे भागो भागो भागो।
अबे भाई साहब वापिस मत आ जाना। इनकी ऐसी तेजी भाई साहब भाग गया ना गाइस। इसको भाई साहब यहाँ पर पीछे से मारूंगा अगर नहीं भागा। गाइस भाग गया भाई। इनकी तो भाई यहाँ पर गाइस मेरे साथ भाई नौटंकी खेल रहे हैं। इसको तो मैं बताता हूँ। हाँ भाई अब तू इधर को आ जा।
अरे हाँ हाँ यही है यही है हमारी बाइक।
अबे तेरी हिम्मत कैसी हुई मेरी बाइक यहाँ पर चोरी करने की?
वो अच्छा तो वो लॉस सैंटोस वाला घर तेरा है।
हाँ भाई वो घर मेरा था, तुझे भाई पता भी है तूने कितनी बड़ी गलती की है मेरे घर में चोरी कर कर।
अबे भाई क्या घोड़े बेच कर सोते हो, पता तक नहीं लगा तुम्हें मैंने तुम्हारे घर पे इतना कुछ चोरी कर लिया।
हाँ वो तो अब देगा हमें वापिस।
ना पैसे तो खर्च कर दिए, बाइक ये खड़ी है जो मैं तुझे दे दूंगा शायद।
भाई साहब मैं पैसे भी लेकर जाऊंगा तेरी तो। भाई साहब पैसे दे मेरे।
अरे वो तो खर्च दिए।
मैं भाई साहब इसकी तो।
अरे भैया मैं तो छोटा मोटा चोर हूँ, मुझे छोड़ दो।
अबे तेरी तो भाई साहब रुक जा बे, तेरे को मैं नहीं छोड़ूंगा भाई साहब, पैसे दे। गाइस यहाँ पर इसके पास पक्का पैसे होंगे भाई साहब। इसको गाइस यहाँ पर मारकर इससे मुझे पैसे मिलने वाले हैं, क्योंकि मेरे हिसाब से मुझे ऐसे नहीं देने वाला भाई। इसको गाइस दो चार मुक्के मारकर इससे पैसे निकलवाने पड़ेंगे। अबे भाई साहब अभी भी टाइम है, चुपचाप पैसे दे दे।
अबे मेरे पास कुछ नहीं है, अपनी बाइक ले जा।
अबे गाइस यार भाई बाइक का क्या करूंगा अकेले का, भाई तूने मेरे पैसे भी तो चोरी किए हैं भाई साहब। इसकी तो भाई साहब गाइस कितनी तेज भागता है, कहाँ गया? एक सेकंड कहाँ गया? अबे भाई साहब गाइस ये तो खो ही गया, वो जा रहा। अबे भाई साहब गाइस इसकी तो गाइस ऐसे नहीं मानेगा, इसको गाइस यहाँ पर स्नाइपर से हिट करना पड़ेगा एक बार। ए तेरी तो, ओ भाई साहब बच गया। ओ भाई साहब गाइस कितना फास्ट चलता है, भागता है भाई ये। आ, इसके पैर में गोली मारूं या इसके मुंह पे? आप लगी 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 उसके लगी भाई बहुत गंदे तरीके से। ओ भाई साहब उठ गया गाइस, फिर भी उठ गया। अबे तेरी तो भाई साहब किस मिट्टी का बना है। एक सेकंड एक सेकंड, ये ले। ओ भाई गाइस, ओ तेरी ऐसी तैसी। ओ भाई एक सेकंड रुक जाओ भाई, मेरे को गाइस यहाँ पर कोई बंदा यहाँ पर चोरी वोरी नहीं करने दे रहा भाई साहब। यहाँ पर किसी का मेरा ही पैसा है, खुद का पैसा ही है। आ, इसके पैर में गोली मारी है क्या गाइस? अब उठकर दिखाए भाई साहब। हाँ गया गाइस, अब नीचे आ चुका है। अब यार गाइस लेट्स सी गाइस इसके पास मेरे पैसे हैं या फिर नहीं। एक सेकंड, ये कौन गिर गया? देखो भाई इसको तो मैंने कुछ नहीं कहा था शायद, हाँ मैंने इसको कुछ नहीं कहा था गाइस। भाई साहब यहाँ पर मैंने इसको जमीन में पटक दिया है, बट इसके पास एक रुपया तक नहीं है भाई। इसका मतलब इसने सारे पैसे खर्च कर दिए। अबे यार गाइस क्या फायदा हुआ भाई। अबे यार
अरे यार फ्रैंकलिन भी आप इस बात का शुक्र मनाओ कि आपकी बाइक सही सलामत है।
बैठ यार Shinchan भाई साहब बाइक में। गाइस यार भाई बाइक तो मिल चुकी है, बट पैसे भाई यहाँ पर चोरी हो चुके हैं। और उसने जो मुझे बात कही है ना भाई, ये गाइस मेरे दिल में लगी।
अरे कौन सी बात कह दी जो आपके दिल में लगी?
उसने बोला है ना कि भाई हमारे घर पे चोरी करना बहुत आसान है।
गाइज इसकी तो इसको मैं बताऊंगा भाई साहब यहाँ पर चोरी करना कितना आसान है मेरे घर में। गाइज आई थिंक गाइज हमें अपने घर पे ना थोड़े बहुत गाइज यहाँ पर चेंजेस करने पड़ेंगे। अबे यार भाई साहब गाड़ी भी लेकर जानी है, बाइक भी लेकर जानी है। ऐसा करते हैं गाइज यहाँ पर बाइक को गाड़ी के ऊपर रखकर चलते हैं।
मैं भाई साहब कले तो तू क्या कहना चाहता है फिर?
अबे यार गाइज मैं ये कहना चाहता हूँ कि भाई यहाँ पर मुझे बाइक तो वापस मिल चुकी है एंड गाइज पैसे वापस नहीं मिले एंड ऐसे ही चलता रहा तो भाई हमारे घर पे कोई भी चोरी कर लेगा। आई थिंक गाइज यहाँ पर ये टाइम आ चुका है कुछ चेंज करने का।
अरे क्या चेंज करोगे?
गाइज मेरे हिसाब से हमें अपने घर पे ना कुछ अंडरग्राउंड बनाना पड़ेगा जो कि भाई साहब यहाँ पर हमारे गाइज सेविंग्स को रखवाए, जिसके अंदर गाइज मैं अपना सेफ रख सकता हूँ एंड जिसके अंदर हमारी जो भी सेविंग्स है भाई साहब वो मैं रख पाऊँ, ताकि गाइज उसमें भाई साहब कोई घुस ही ना पाए।
तो भाई साहब मतलब तू फिर से कोई खतरनाक बंकर की सोच रहा है?
अब गाइज इस बार तो ऐसा अंडरग्राउंड बेस बनाऊंगा ना अपने लिए जो भाई साहब यहाँ पर आप देखते रह जाओगे। ऐसा रूम बनाऊंगा ना अंडरग्राउंड जिसको मेरे अलावा कोई नहीं खोल सकता।
अरे फ्रैंकलिन भैया सही है सही है यार, जल्दी से चलो यार, हम इसके बारे में सोचते हैं।
सोचते हैं क्या करते हैं, लेट्स गो गाइज यहाँ पर घर पे जाकर बताता हूँ मैं आपको।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया चलो यार पहुंच ही गए।
हाँ यार गाइज एंड मैंने भाई साहब यहाँ पर कॉल भी कर दिया था बंदों को। ये लो गाइज यहाँ पर ये भी आ चुके हैं। एंड गाइज आज भाई साहब ऐसे बंकर को बनवाऊंगा ना अपने घर पे जो गाइज, अबे भाई मैं हेलमेट डालकर क्यों गाड़ी चला रहा था?
भाई साहब क्योंकि तू पागल है, इसमें कोई शक नहीं है।
मैं चल बे ऐसे कैसे। अरे यार गाइज यहाँ पर ये भैया आ चुके हैं।
अरे बताइए जी आपको क्या चाहिए फिर अब?
अबे देखो भाई मुझे मेरे घर के अंडरग्राउंड भाई एक ऐसा भाई रूम चाहिए जिसके अंदर मैं अपनी सेविंग्स रख पाऊं एंड जिसके अंदर कोई भाई साहब आम आदमी घुस तक ना पाए।
बन जाएगा जी।
अबे भाई साहब यहाँ पर बन जाएगा तो ठीक है, उसको कोई ओपन ना कर पाए, ये जरूरी है।
अरे आप फिक्र मत कीजिए, ऐसा टनाटन काम करेंगे, ऐसा बंकर बनाएंगे जो यार मतलब कोई खोल तक नहीं पाएगा।
बिल्कुल यार कोई ना खोल पाए मेरे बिना।
ओके श्योर हो जाएगा। और क्या चाहिए?
बस यही चाहिए रूम भाई साहब। एंड रूम के अंदर भाई कुछ बढ़िया बैठने बैठने के लिए बना देना, मतलब जैसे एक बढ़िया रूम होता है ना वैसा कर देना। बाकी उसके अंदर जो सामान रखना है वो उसका मैं बंदोबस्त करता हूँ।
अरे ठीक है जी हो जाएगा, आ, शाम तक होगा मेरे हिसाब से।
और भाई साहब कितने लगेंगे?
आ, आपसे चलो आप तो काम हर हफ्ते क्या हर दिन करवा लेते हो तो आ, आपके लिए स्पेशल दे देते हैं हम आपको पचास हज़ार डॉलर में कर देंगे।
पचास हज़ार डॉलर डन है भाई साहब, कर दे फिर।
ठीक है जी शुरू होते हैं फिर हम, आप शाम तक आइए।
हाँ भाई साहब ऐसे ही मैं घर पे नहीं हूँ, मुझे वैसे भी काम है। लेट्स गो गाइस यहाँ पर बाइक वापस रखते हैं सबसे पहले। अब गाइस यहाँ पर सही है भाई, ये गाइस यहाँ पर बाइक यहाँ पर खड़ी होनी चाहिए हमेशा के लिए। तो चलो भैया आप काम शुरू करो, हम जब तक भाई लेकर आते हैं वो सारी चीज़ें जो कि गाइस मुझे रूम के अंदर चाहिए।
अरे आपके कहने का मतलब क्या है, क्या लेने चले हो? बेड वेड?
नहीं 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 बेड वेड नहीं भाई साहब, यहाँ पर गाइस रूम के अंदर मैं अपनी सेविंग्स रखने वाला हूँ ना, तो भाई मैं अपनी सेविंग्स लेने चला हूँ।
तो भाई साहब अपने पैसों को कहाँ कहाँ रखता है कलुए?
अबे वो तुम्हें अब पता लगेगा।
भाई साहब तू अपने पैसे छुपा छुपा रखता है?
अबे हाँ भाई रखने पड़ते हैं।
अबे हमसे भी छिपा कर भाई आज पता लगा है।
अरे फ्रैंकलिन भैया गलत बात है यार, आप तो पैसे हमसे भी छुपाते हो।
अबे भाई साहब सब पैसे घर पे थोड़ी रखता हूँ गाइस, कुछ पैसे बाहर अंदर रखता हूँ।
आपको गाइस दिखाता हूँ भाई, मैंने अपने कुछ पैसे कहाँ पर रखे हुए थे एंड गाइस वहां से अपने पैसे उठा कर लेकर आते हैं। एंड इस बार रखेंगे भाई अपने ही घर में गाइस एक अंडरग्राउंड बंकर में, जिसके अंदर गाइस यहाँ पर कोई आम आदमी घुस तक नहीं सकता। मतलब भाई कोई आम बंदा तो उसके अंदर घुसने की गलती भी नहीं करेगा, इतना तगड़ा बनवाएंगे। तो गाइस चलो काम हो रहा है, शाम तक गाइस बंकर बन जाएगा। जब तक गाइस मुझे अपनी जो सेविंग वेविंग है सारी गाइस यहाँ पर उठा कर लेकर आनी पड़ेंगी। एंड उसके लिए मुझे सबसे पहले एक वैन चाहिए जिसके अंदर मैं वो लेकर आ पाऊँ। तो भाई साहब तू गाड़ी के अंदर नहीं बैठेगा? अबे गाड़ी का क्या पता, गाड़ी गाइस सिक्योर नहीं है। मुझे एक अच्छी खासी वैन चाहिए जिसके अंदर गाइस यहाँ पर मैं सारे पैसे डाल कर लेकर आ पाऊँ।
अरे चलो फिर सबसे पहले वैन उठाते हैं।
हाँ गाइस लेट्स गो, सबसे पहले वैन उठाते हैं। मुझे पता है वैन मुझे कहाँ से मिलेगी।
अरे फ्रैंकलिन भैया यहाँ से क्या कबाड़ लेने आए हो?
अबे यहाँ पर एक आर्मर्ड वैन होती है। भाई साहब तू आर्मर्ड वैन का क्या करेगा? अबे उसके अंदर अपने पैसे लेकर जाएंगे तो भाई उसके साथ भाई भिड़ता नहीं है ना कोई चीज। मतलब तू भाई साहब तगड़ी सी गाड़ी लेने आया है यहाँ पे। हाँ तगड़ी वाली वैन लेने आया हूँ गाइज। एंड वो वैन गाइज यहीं कहीं खड़ी होती है। एक बार गाइज वो मुझे मिल गई ना, उसके बाद मैं उसके अंदर पैसे लेकर आ पाऊंगा। एंड गाइज यहाँ पर कोई उस वैन का बाल भी बाका नहीं कर सकता, इतनी ज़्यादा खतरनाक वैन होती है। चलो गाइज नहाते हैं सबसे पहले, लेट्स गो नहा लिए।
अरे नहीं बच्चों वाले कामों के कारण यार आप मार खाते हो यार।
तो गाइज यहाँ पर भाई साहब यहाँ से लड़ाई शुरू है हमारी, क्योंकि भाई ये बंदे हमें आगे नहीं जाने देंगे। एंड मैं इसी वक्त भाई साहब इसको चाकू से मार दूंगा, क्योंकि इसके पास तो गन है ही नहीं। भाई साहब तेरी तो अबे है क्या गन तेरी ऐसी तैसी। भाई साहब गाइस इसके पास तो गन थी, कोई बात नहीं, तेरी तो ये ले, ये भी ले।
अरे पिछवाड़े में चाकू मारा।
अबे तेरे थोड़ी मारा। ओ भाई साहब गाइस सामने दो चार और खड़े हैं। आई थिंक गाइस इनको कुछ पता नहीं लगा यहाँ पर हो क्या गया है। अच्छा उसका मुंह वहां पर है, लेट्स गो, वो भी गया। और नो भाई साहब काम सीरियस हो चुका है गाइस, यहाँ पर सब लोग मेरे पे गोलियां मारने लग गए हैं। अबे भाई साहब पीछे भी है क्या कोई? अबे ये गोली कहाँ से आ रही है? एक सेकंड लेट्स गो, आजा आजा भाई साहब गंजे तेरी तो ये भी गया। गाइस यहाँ पर वैन है भाई साहब, ये बात तो पक्की है। एक सेकंड, ये रहा गाइस, ये भी गया, आ, ये भी गया। ओके ओके ओके, ये भी, ये लो गाइस यहाँ पर इनके साथ भी भाई साहब यहाँ पर थोड़ा बहुत गेम खेल लेते हैं, क्योंकि भाई इनको मार खाने की बहुत जल्दी है ना। एक सेकंड, रियल गन कहाँ है मेरी? आप नहीं बचोगे तुम भाई साहब। ये लो, ओहो ये लो, ये भी लो, ये ले, ये भी ले, ये ले, असल वाला ये ले। ओके ये भी क्या। ओके तो गाइस यहाँ पर वैन कहाँ पर खड़ी है अब सिर्फ और सिर्फ वो मुझे देखनी है। आई थिंक गाइस मैंने ज़्यादातर सभी लोग को मार डाला है भाई साहब। वो खड़ी गाइस वैन। ओ भाई साहब कौन है ये? तेरी तो ये ले, इतनी दूर से शॉटगन तो गाइस यहाँ पर चलेगी नहीं, बट स्नाइपर आराम से हेडशॉट मारेगी। लेट्स गो.
अरे फ्रैंकलिन भैया आपके शूटिंग स्किल तो तगड़े हैं।
तू बैर भाई साहब। गाइस तो मैं इसकी बात कर रहा था भाई, आर्मर्ड व्हीकल है ये। ओ भाई साहब पीछे बैठ गया तू तो।
अरे यहाँ पर पैसे बाद में रख लेना, सबसे पहले इसको लेकर जाओ यहाँ से।
अबे तो फिक्र मत कर इसको गाइस यहाँ पर मैं यहाँ से ले जाता हूँ। भाई देख सकते हो कितनी तगड़ी वैन है। अब गाइस हमें गाड़ी यहाँ पर थोड़ी देर के लिए छोड़नी पड़ेगी। एंड गाइस यहाँ पर चौप को बिठाते हैं जल्दी से, एंड यहाँ पर लेकर चलते हैं भाई साहब इस वैन को, वो वाली। अबे भाई साहब मैं वापस घूम कर वहीं पे आ गया। एंड गाइस वैन को लेकर चलते हैं वो लोकेशन में जहां पर गाइस मुझे अपने पैसे उठाने हैं। बैठ चौप। ओ भाई साहब कल है तो तगड़ी चीज।
ऐसा ही नहीं है भाई साहब, छोटी मोटी चीज़ें तो मैं वैसे भी नहीं लेता। लेट्स गो गाइज, अब चलते हैं भाई साहब जल्दी से अपनी वैन लेके अपने भाई साहब यहाँ पर वो वाले लोकेशन पे जहाँ पर हमारे मैंने पैसे रखे हुए हैं। एंड वो पैसे उठाकर फिर आराम से गाइज अपने पैसे अपने नए वाले यहाँ पर बंकर रूम जो हमने बनाया है उसमें रखेंगे। तो बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। एंड गाइज यहाँ पर लेट्स गो, जल्दी से चलते हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया पहुंचते पहुंचते शाम हो गई पर आपकी जगह नहीं आई।
ये ले भाई साहब पहुंच चुके हैं। लेट्स गो गाइज, यहाँ से गाइज अपने पैसे उठाते हैं। भाई साहब तूने अपने पैसे यहाँ पर रखे हुए हैं, अबे इसको मेरे अलावा कोई नहीं खोल सकता। लेट्स गो गाइज, यहाँ पर उठाते हैं जल्दी से अपने पैसे एंड ट्रक में भरते हैं, उसके बाद चलते हैं घर। ओके तो गाइज यहाँ पर आप सब लोग देख सकते हो।
अरे ये है फ्रैंकलिन भैया की सेविंग्स।
बिल्कुल भाई साहब गाइज यहाँ पर मैंने कुछ सेविंग करके रखी हुई थी, ये सारी गाइज अब घर लेकर जानी है। इसको जल्दी से ट्रक में लोड करता हूँ एंड उसके बाद भाई साहब यहाँ पर चलते हैं जल्दी से। भाई साहब इन सभी डब्बों को लेकर जाना पड़ेगा। अरे यार बट आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेट्स गो. ओके तो गाइज इसको करते हैं अब जल्दी से बंद। ये हो गया गाइज यहाँ पर ये बंद एंड भाई साहब यहाँ पर पैसे वैसे मैंने ले लिए हैं सारे के सारे। एंड अब है गाइज सिर्फ और सिर्फ जाने की बारी। एंड गाइज यहाँ पर उसके बाद अबे shinchan कहाँ गया?
अरे देख रहा था एक आधा डॉलर वहां पर रह तो नहीं गया।
अबे क्या होता है एक आधे डॉलर का भाई साहब, यहाँ पर एक आधा डॉलर देख रहे हैं गाइस। लेट्स गो भाई साहब, आप गाइस यहाँ पर कुछ नहीं रहता हमारा गाइस, शायद बंकर भी रेडी हो गया होगा। आप गाइस सिर्फ और सिर्फ जाना अपना बंकर देखना है एंड गाइस वहां पर पैसे रखने अपने। भाई बहुत मजा आने वाला है। तो गाइस अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं मारा तो लाइक मारो। कहा था ना भाई ये बहुत तगड़ी वैन है भाई, बहुत ज्यादा तगड़ी है। तो गाइस अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं मारा तो जल्दी से लाइक मारो। हम जल्दी से घर पे जाकर आपको मिलते हैं, दिखाते हैं आपको बंकर। एंड गाइस ये हम आ चुके हैं भाई साहब यहाँ पर अंदर घर के, अबे मतलब बस पहुंचने वाले हैं।
अरे घर के तो बाहर हैं।
एंड गाइस ये आ चुके हैं हम घर पे। एंड आई थिंक गाइस हमारा यहाँ पर जो काम है भाई साहब वो हो गया होगा बंकर का। लेट्स सी भाई साहब कलुए देख ले बे कुछ हुआ है या नहीं। अबे हो गया होगा मुझे उम्मीद है। ओके तो गाइज ये मैं आया अंदर, अंकल नीचे खड़े हैं। अरे अंकल कुछ हुआ या फिर नहीं? अरे बना दिया, देखो कैसा लग रहा है। ओ भाई साहब बढ़िया है भाई, डोर पूरा तगड़ा सेफ है ना। अरे हाँ आपके लिए जो पासवर्ड रखना है, जो पिन रखना है रख लो। ओके तो गाइज यहाँ पर मैं पिन रख सकता हूँ, मुझे जोन सा भी रखना है। एंड गाइज यहाँ पर ये उस पिन के हिसाब से चलेगा। मतलब गाइज यहाँ पर मस्त तो है गाइज, यहाँ पर पिन यहाँ पर जो मैं डालूंगा उसके हिसाब से खुलेगा। इसको गाइज यहाँ पर मेरे अलावा कोई भी नहीं खोल सकता भाई। अरे बिल्कुल भी नहीं भाई साहब। चलो भाई साहब गाइस चलो फिर जल्दी से इसको सबसे पहले पेमेंट कर देते हैं भाई को। भाई आपके गाइस यहाँ पर अकाउंट में डाल देता हूँ मैं। अरे डाल दीजिए भैया। ओके तो गाइज अंकल के अकाउंट में पैसे डालने के बाद एंड अपना सारा का सारा भाई जो पैसा हम लेकर आए थे वो गाइज निकालने के बाद वहां पर रखने के बाद जो गाइज हमारा जो प्यारा बंकर रूम है वो गाइज कैसा दिख रहा है, लेट्स सी गाइज मैं आपको दिखाता हूँ। भाई सच में यार बहुत ही ज्यादा तगड़ा लग रहा है। आप सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर जाना है तो गाइज जल्दी से वीडियो को लाइक मारो एंड गाइज हम आपको इसके अंदर जाकर दिखाते हैं कैसा है।
ओके तो गाइज ये है हमारा अंडरग्राउंड बंकर जो कि गाइज यहाँ पर अंकल बनाकर गए। एंड भाई साहब यहाँ पर हमने सारा पैसा यहाँ पर अंदर रख लिया, आप सब लोग देख सकते हो। एंड गाइज यहाँ पर सोफा वोफा भी पड़े हैं। एंड गाइज जो बेस्ट चीज है भाई इस बंकर की वो आप सब लोग देख सकते हो भाई। यहाँ पर आपको अनलिमिटेड पैसा तो नहीं मिलेगा, मतलब अनलिमिटेड नहीं कह सकते, बट गाइस पैसा बहुत है।
अरे पैसा बहुत है, ये बात तो सही है यार। यहाँ पर मेरे लिए बेड भी पड़ा है यार, आराम से यहाँ पर सो जाया करूंगा यार, पहरेदारी करूंगा मैं तो यहाँ की।
और भाई साहब हर रोज एक एक दो दो डॉलर लेकर आ जाया करना। भाई साहब हम तो अमीर हो जाएंगे, कलुए को कौन पूछता है। ओए भाई साहब यहाँ पर मेरे साथ छातिर मत बनो भाई। गाइस ये देखो भाई, ये गाइस यहाँ पर सोफा यहाँ पर पड़ा है। एंड गाइस बेस्ट है भाई साहब बंकर। गाइस देखो पैसा वैसा। एंड गाइस यहाँ पर अंडरग्राउंड है, बहुत ही ज्यादा मस्त लगता है। एंड गाइस यहाँ पर अब कोई दिक्कत नहीं है, अब कोई हमारा यहाँ पर पैसा वैसा चोरी कर कर दिखाए। आई होप गाइस आप सभी लोगों को गाइस ये वीडियो अच्छी लगी हो, क्योंकि भाई हमने गाइस इस वीडियो में बहुत ही ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी अपनी। अगर आप सभी लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना एंड गाइस यहाँ पर चैनल को कर देना जल्दी से सब्सक्राइब एंड इंस्टाग्राम पे कर लेना फॉलो भाई, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड गाइस हम मिलते हैं आपसे अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए गाइस जय हिंद एंड वंदे मातरम। बे भाई साहब टाटा बे।